देखो इस क्वेश्चन में हमें क्या गिवन है? Two numbers are in the ratio three is to five. दो नंबर्स हैं, उनका रेशियो कितना है? थ्री इज टू फाइव है। तो एक नंबर को हम मान लेते हैं ए मान लेते हैं और एक नंबर को हम बी मान लेते हैं। तो इन दोनों को हमें रेशियो कितना गिवन है? थ्री इज टू फाइव ठीक है? अब बोला गया thirteen is subtracted from each ठीक है? तो इसको हम थ्री पी मान लेते हैं, कोई एक वेरिएबल के साथ लिखना रहता है तो थ्री पी या फाइव पी मान लेते हैं। और इसमें से हमने जब थर्टीन घटाया और इसमें से भी जब थर्टीन घटाया तो इनका जो रेशियो बन के आ रहा है, अब वो कितना बन के आ रहा है? Ten is to twenty one ठीक है? इतना बन के आ जा रहा है। कोई डाउट तो नहीं अब देखो मेन चीज़ क्या है, इसको हम कैसे लिख सकते हैं? ये थ्री पी माइनस थर्टीन और फाइव पी माइनस थर्टीन ये किसके बराबर हो गया? टेन और ये किसके बराबर हो गया? ट्वेंटी वन तो इसको सॉल्व करके हम पी की जो वैल्यू है वो निकाल सकते हैं, ठीक है? अब देखो, अगर इसको हम सॉल्व करें तो ये कितना हो जाएगा? ट्वेंटी वन इधर जाएगा और ये वाला टर्म इस तरफ़ जाएगा। तो ये मल्टीप्लाई होके कितना आएगा? Twenty one into three P minus thirteen और यहाँ पे कितना बन जाएगा? Ten into five P minus thirteen. Twenty one into three ये सिक्सटी थ्री पी बन जाएगा, minus twenty one into thirteen आपका दो सौ दस और दो सौ दस में तिरसठ और जोड़ दोगे तो टू सेवेंटी थ्री बन जाएगा। ये आपका फिफ्टी पी बन जाएगा और यहाँ पे बन जाएगा माइनस एक सौ तीस। तो इसको जब सॉल्व करोगे तो ये सॉल्व होके आएगा कितना? Sixty three minus fifteen, thirteen P और इस तरफ़ जब ये जाएगा तो दो सौ तिहत्तर में से एक सौ तीस जब जाएगा, दो सौ तिहत्तर में सौ गया, एक सौ तिहत्तर और तीस तो एक सौ तिरालीस तो पी की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से ग्यारह, ठीक है? तो ए जो आपका नंबर था वो थ्री थ्री पी था, वो कितना आ जाएगा? तैंतीस और ये कितना आ जाएगा? पचपन, फिफ्टी फाइव। बोला क्या गया है? Fifteen is added to each of the original numbers, ठीक है? मतलब इसमें भी पंद्रह जोड़े जा रहे हैं और इसमें भी पंद्रह, तो अब जो रेशियो है वो कितना हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आपका आठ और ये चार और ये आपका हो जाएगा सत्तर, ठीक है? तो रेशियो किसका निकालना है? फोर्टी एट और सेवेंटी का। सॉल्व करेंगे तो ये कितना बच जाएगा? टू से कट जाएगा और ये टू से कट जाएगा, ठीक है? और ये किसी नंबर से कैंसिल आउट होगा, थ्री से सेवन से होंगे, नहीं होगा किसी से कैंसिल, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है? ये इसका आंसर आ जाएगा। ये तो एक तरीका था करने का। अब देखो दूसरे में हम फिर से क्या देखते हैं और इससे छोटा तरीका हम समझते हैं कि और छोटा वे क्या हो सकता है। छोटा वे समझना, ये तो पूरा जब मेथड से गए वो वाला था। देखो छोटे वाले मेथड से हम कैसे कर सकते हैं, हमें पता है कि दो नंबर है वही ए और बी, और दोनों का रेशियो कितना गिवन है, three is to five given है, ठीक है। अब जब इनमें से तेरह और तेरह हम जब सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं तो ये बन कितना रहा है एक्चुअली में, टेन और ट्वेंटी वन बच रहा है, ठीक है। देखो इसमें अंतर पहले कितने का था, दो का था, ठीक है, और अब इसमें अंतर कितने का है, दस और इक्कीस से आप अंतर अगर निकालोगे तो कितने का अंतर है, ग्यारह। अब ध्यान से समझना, कोई एक हम नंबर मान लेते हैं ऐसे समझने के लिए, एक नंबर बीस है और एक नंबर हमारा पच्चीस है। अगर मैं इसमें से भी पाँच घटाऊं और इसमें से भी पाँच घटाऊं तो ये कितना बनेगा, पंद्रह और ये कितना बनेगा? ये बनेगा बीस। पहले कितने का अंतर था? पाँच का, और अब कितने का अंतर है? पाँच का, ठीक है? तो अंतर हर समय कितना होना चाहिए? बराबर होना चाहिए। अंतर कभी भी अलग नहीं होना चाहिए। जब भी आप दोनों में से एक ही चीज घटा रहे हो, जैसे मैं इन दोनों में से कितना घटा रहा हूँ, पाँच और पाँच अगर मैं घटा रहा हूँ, इसमें से भी मैंने पाँच घटाया और इसमें से भी मैंने पाँच घटाया, तो इससे अंतर कभी नहीं बदलता है। जो पहले डिफरेंस पाँच का था वही डिफरेंस पाँच का ही चलेगा। तो अगर इस केस में हम देखें तो पहले डिफरेंस टू का था और अब डिफरेंस कितने का? इलेवन, तो ये सेम होना चाहिए। तो अगर मैं इसको इलेवन से मल्टीप्लाई कर दूँ और इसको मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूँ इधर, तो ये इधर डिफरेंस बाईस का बन जाएगा और इधर भी डिफरेंस बाईस का हो जाएगा, ठीक है। तो इधर मैंने इलेवन से मल्टीप्लाई किया तो थ्री इलेवन ज़ा थर्टी थ्री और फाइव इलेवन ज़ा फिफ्टी फाइव, और इधर मैंने दो से मल्टीप्लाई किया तो ये बीस और ये कितना बन जाएगा? बयालीस, ठीक है। तो देखो तेरह घटे, तेरह जब यहाँ से घटे तभी कितना आया? बीस आया, और यहाँ से भी तेरह घटे तभी कितना आया? बयालीस। अब बोला क्या गया था, यही ओरिजिनल नंबर्स आ गए आपके थर्टी थ्री और वही फिफ्टी फाइव। अब इसमें जब कितना जोड़ दिया गया पंद्रह, तो वही इसमें फिफ्टीन ऐड कर दो, फिफ्टीन ऐड कर दो तो ये वही सेम आ जाएगा फोर्टी एट और सेवेंटी, और फिर यहाँ से वही कैलकुलेट हो जाएगा ट्वेंटी फोर और थर्टी फाइव। ये छोटा वाला मेथड था।